Namaskar Doston, Lojk sabha के फर्स्ट फेज में 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 102 सीटों पर वोटिंग शुरू हो गई है। सीटों के हिसाब से ये सबसे बड़ा फेज है। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने सभी से हिंदी, तमिल, मराठी समेत 5 भाषाओं में ट्वीट करके वोट डालने की अपील की है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि चुनाव के दौरान लगातार बवाल हो रहा है। वोटिंग के दौरान मणिपुर के, अ, विष्णुपुर में फायरिंग, बंगाल के कूच बिहार में हिंसा और छत्तीसगढ़ के बीजापुर में ग्रेनेड ब्लास्ट हो गया है। दोस्तों, मणिपुर की अगर बात करें तो महीनों से लगातार यहां पर हिंसा जारी है। लोग पीएम मोदी से मणिपुर का दौरा करने की भी अपील कर रहे थे, लेकिन पीएम मोदी एक बार भी मणिपुर नहीं गए। हालांकि एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि गृह मंत्रालय अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह मामले पर नजर बनाए हुए हैं। ऐसे में वोटिंग से पहले जब प्रधानमंत्री narendra modi की अपील सामने आई तो जनता पर इसका कोई असर नहीं देखने को मिला। जनता को उनकी अपील लुभा नहीं पाई है। मणिपुर के लोगों की नाराजगी भी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि इनर मणिपुर लोकसभा सीट पर फायरिंग हुई है। विष्णुपुर जिले के, अ, थमन पोकपी में एक मतदान केंद्र पर गोलीबारी हुई है। इसमें 3 लोग घायल हो गए हैं। वहीं इम्फाल पूर्व के थोंगचू के एक बूथ पर ईवीएम में तोड़फोड़ की खबर आई है। राज्य की 2 सीटें इनर मणिपुर और आउटर मणिपुर सीट पर आज वोटिंग हो रही है। आउटर सीट में हिंसा प्रभावित इलाकों के कुछ बूथ पर 26 अप्रैल को भी वोटिंग होनी है। वहीं छत्तीसगढ़ में भी दोस्तों यही हाल है। छत्तीसगढ़ में भी लोकसभा चुनाव के पहले चरण की, अ, बस्तर सीट के लिए मतदान हुआ। इसी बीच बीजापुर से बड़ी खबर आई। यहाँ एरिया डोमिनेशन के दौरान यूबीजीएल सेल फट गया। इसकी चपेट में आने से चुनावी ड्यूटी में तैनात सीआरपीएफ जवान घायल हो गया। खबर के मुताबिक यूबीजीएल का सेल ब्लास्ट हो गया था। इससे ड्यूटी पर तैनात सीआरपीएफ का जवान काफी ज्यादा, अ, घायल हो गया है। अ, चुनाव ड्यूटी के लिए जवान एयर डोमिनेशन पर निकले थे, लेकिन अब उनका इलाज चल रहा है अस्पताल में। वहीं उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में भी पोलिंग बूथ पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया है। यहां पर भी हंगामा हो गया था। इसके बाद लोगों ने मतदान का बहिष्कार भी कर दिया। मामले पर मुरादाबाद से सपा प्रत्याशी रुचि वीरा का कहना है कि एक समुदाय विशेष को वोटिंग पर्चियां बांटने में गड़बड़ी की जा रही है। समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश की कई जगहों पर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि ईवीएम में खराबी आने के भी आरोप लगाए हैं। फिलहाल मामले की जांच की जा रही है। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे थे। चुनाव की ऐसी ही तमाम खबरें देखने के लिए आप ulta chasma uc को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।